बारिश के मौसम में चटपटा खाने का मन तो करता ही है फ्रेंड्स, और अगर snacks की बात की जाए तो jhal muri के कंपैरिजन में कोई और snacks हो ही नहीं सकता। बनाने में आसान और खाने में बहुत बहुत ज़्यादा मज़ेदार। Hello friends, welcome back to myshaz kitchen. आज मैं आपके लिए एकदम आसान तरीके से jhal muri की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसका टेस्ट हाई लेवल का होगा फ्रेंड्स। तो आज की रेसिपी एंड तक देखिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और subscribe करना मत भूलिए। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। Jhal muri बनाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दो बाउल इतना सादा वाला murmura लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच इतना chat masala, एक चौथाई चम्मच इतना भुना जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच इतना लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप अपने हिसाब से रखें। एक चौथाई चम्मच से थोड़ा कम नमक मैंने डाला है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। आधा बाउल इतना रोस्टेड मूंगफली हम इसमें डालेंगे। इसी के साथ एक medium size की बारीक कटी हुई खीरा, एक medium size की बारीक कटी हुई प्याज और एक medium size का बारीक कटा हुआ टमाटर भी हम इसमें डाल देते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई और वेजिटेबल इसमें ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि बॉयल आलू हो या स्वीट कॉर्न हो, वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। आधा बाउल इतना नमकीन हम इसमें डाल देंगे। कोई भी नमकीन डाल दीजिएगा जो अवेलेबल है वो आप डाल सकते हैं। आधा नींबू का जूस इसमें ऐड कर दें लास्ट स्टेज में। नींबू से इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स। और बस लास्ट स्टेज में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिना किसी स्पेशल मसाले के, बिना किसी स्पेशल सॉस के इतना बढ़िया सा ये jhal muri बनकर तैयार होती है ना फ्रेंड्स। आप इसे मेरे कहने पर एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। तो रोड साइड जिस तरह से इसे कागज़ के कोन में सर्व किया जाता है ना, मैंने उसी तरीके से इसे कागज़ के कोन में सर्व किया फ्रेंड्स। इतना मज़ेदार बना था ना, आप इसे घर पे प्लीज़ ट्राई कीजिए। और आज की रेसिपी, आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्त रिश्तेदारों में शेयर करें और मायशा's किचन यूट्यूब चैनल को subscribe करना मत भूलें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसे सर्व किया, इसे देखते ही मुंह में पानी आता है ना, बहुत ही मज़ेदार बनता है फ्रेंड्स। आप इसे घर पे मेरे कहने पर एक बार ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट में भी बताएंगे कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगले ही ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। धन्यवाद।